नब्बे शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। इस वक्त महँगाई पर काबू पाना सरकार के लिए चुनौती बना हुआ है। उस पर पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस और प्राकृतिक गैस की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। अब लगभग पूरे देश में पेट्रोल की कीमत सौ रुपये से ऊपर पहुँच गई है। डीजल भी उसी के नक्शे कदम पर चल रहा है। कुछ दिनों पहले ही रसोई गैस के सिलेंडर की कीमत में भारी बढ़ोतरी की गई थी। अभी प्राकृतिक गैस यानी सीएनजी और पाइप के ज़रिए घरों में पहुंचाई जाने वाली रसोई गैस यानी पीएनजी की दरों में भी इजाफा कर दिया गया है। स्वाभाविक ही इसका असर आम लोगों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर पड़ रहा है। कोरोना काल में बाज़ार, कारोबार, उद्योग धंधे बंद होने की वजह से लाखों लोगों के रोज़गार छिन चुके हैं। लाखों लोगों की वेतन वाली नौकरियाँ जा चुकी हैं। निजी संस्थानों में कर्मचारियों के वेतन में भारी कटौती की गई है। जो फेरी लगाने, मिस्त्रीगिरी, इधर से उधर सामान पहुँचाने वगैरह का काम किया करते थे, उनके धंधे में भारी गिरावट आई है। ऐसे में देश के हर वर्ग के सामने अपने दैनिक खर्च में संतुलन बिठाना मुश्किल हो रहा है। तीस पर पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस आदि की ऊपर बढ़ चढ़ती कीमतें उनकी चुनौतियाँ और बढ़ा रही हैं। ईंधन की कीमतें बढ़ने से रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाली दूसरी वस्तुओं की कीमतें भी बढ़ती हैं। उनकी उत्पादन लागत, ढुलाई आदि पर खर्च बढ़ जाता है, जिसे अंतिम रूप से आम उपभोक्ता को ही वहन करना पड़ता है। लोगों की कमाई लगातार घटती गई है और उनके रोज़ के यातायात और खाने पीने पर खर्च बढ़ गए हैं।
इसके अलावा बच्चों के स्कूल की फीस, उनकी पढ़ाई लिखाई से जुड़े दूसरे खर्चों को संभालना मुश्किल है। स्थिति यह है कि इस वक्त महंगाई अपने चरम पर है। उसे काबू में करने के तमाम प्रयास विफल हो चुके हैं। बैंकों की ब्याज दरें निम्नतम स्तर पर रखी गई हैं ताकि बाजार में कुछ गति आए, पर उसका भी कोई असर नहीं हुआ, इसलिए कि लोगों की क्रय शक्ति काफ़ी कम हो गई है और उन्हें जब रोज़मर्रा के खर्च पूरा करने में ही हाथ रोक कर चलना पड़ रहा है तो दूसरे टिकाऊ सामान और विलासिता की चीज़ों पर उनसे खर्च की उम्मीद ही भला कैसे की जा सकती है। स्वाभाविक ही महंगाई की सबसे बुरी मार निर्धन और औसत आय वाले परिवारों पर पड़ती है। यह सब जानते हुए भी सरकार की तरफ से तेल की कीमतों पर लगाम लगाने के व्यवहारिक उपाय नज़र नहीं आ रहे। यह ठीक है कि जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत बढ़ती है तो उसका असर खुदरा कीमतों पर भी पड़ती है, मगर यह कोई पहला मौका नहीं है जब कच्चे तेल की कीमतें बढ़ रही हैं। पिछले कार्यकाल में केंद्र सरकार ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर इस तर्क के साथ सीधे अतिरिक्त कर लगाए थे कि उस राशि का उपयोग तेल संकट के समय में किया जाएगा। उस राशि से तेल पुल बनाने की भी योजना थी। स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको हमारी dictation कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें, और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सकें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।